हेलो, इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि अगर आप अपनी Wordpress Website को किसी अदर डोमेन पर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो किस तरह कर सकते हैं। अदर डोमेन पर ट्रांसफ़र करने के कई रीजंस हो सकते हैं। या तो आपका जो वर्ड जो भी Wordpress का प्रेजेंट का जो डोमेन है वो एक्सपायर होने वाला है, आप उसको रिन्यू नहीं कराना चाहते हैं, उसकी जगह कोई नया डोमेन परचेस करके उसको यूज़ करना चाहते हैं, या फिर आपका जो भी डोमेन है वो सब डोमेन है या फिर मेन डोमेन है तो उसको मेन डोमेन का जो भी प्रोग्राम है Wordpress का जो भी फाइल वगैरह है उस पूरी Website को आप किसी सब डोमेन पर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो किस तरह कर सकते हैं। मैंने क्या किया कि अपना जो भी डोमेन था उसका जो मेन डोमेन था उसका जो भी फाइल था पूरा Wordpress का जो Website था उसको मैंने एक सब डोमेन पर ट्रांसफ़र किया था फ्रेंड्स, ठीक है। तो मैंने किस तरह ट्रांसफ़र किया था मैनुअली, तो आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं। अगर आपको भी जानना है कि मैनुअली किस तरह ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी सब डोमेन पर मेन डोमेन की Wordpress Website को, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो डोमेन यहाँ पर सब डोमेन क्रिएट कर लेना होगा। सब डोमेन क्रिएट करने के लिए यहाँ पर ही ऑप्शन दिया जाता है सी पैनल के अंदर सब डोमेन का, ठीक है। यहाँ से सब डोमेन क्रिएट कर लीजिए। और सब डोमेन क्रिएट करना नहीं जानते हैं तो वीडियो का लिंक आई बटन में मिल जाएगा, देख के आप सीख सकते हैं किस तरह सब डोमेन क्रिएट किया जाता है किसी भी मेन डोमेन पर, ठीक है। तो सब डोमेन क्रिएट कर लेंगे तो उसका एक फोल्डर बनता है पब्लिक एच टी एम एल के अंदर। तो इसका एक फोल्डर ये बना है या द कोड फाइंड, ये फोल्डर बना है, किसका बना है यहाँ पर सब डोमेन का। ओके, सब डोमेन का एक फोल्डर बन गया। अब आपको पहला काम क्या करना है कि जो पुरानी वाली Website थी उसकी जो फाइल होती है Wordpress से रिलेटेड, वो फाइल किस जगह है, तो मेरे को पता है कि वो पब्लिक एच टी एम एल के अंदर है, तो मैं वहाँ पर जाऊँगा और Wordpress से रिलेटेड जितने भी फाइल है सभी को मैं क्या करूँगा इस तरह सेलेक्ट कर लूँगा यहाँ से। ओके, और एच टी वाली जो आ रही है फाइल इनको भी सेलेक्ट कर लूँगा और इसमें से एक इंडेक्स का फाइल भी सिलेक्ट कर लूँगा और फिर, फिर यहाँ पर नीचे जितनी भी आएगी Wordpress से रिलेटेड सारी की सारी इस तरह फाइलों को मैं सेलेक्ट कर लूँगा सभी को, जैसे कि मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया फ्रेंड्स, ठीक है। इसको भी आपका क्या करना है, कॉपी पर क्लिक करना है और यहाँ पर चेंज पे जाना है, यहाँ पर पब्लिक एच टी एम एल। अब वो आपका सब डोमेन का जो भी फोल्डर क्रिएट किया था वो यहाँ पर फोल्डर को चूज करने दीजिए। यहाँ पर द कोड फाइंड ये फोल्डर है, इस फोल्डर के अंदर इस फोल्डर को अंदर चूज कर लेते हैं। ओके, ये पब्लिक एच टी एम एल और ये द कोड फाइंड फोल्डर और इसको सिलेक्ट दिस और कॉपी कर देंगे। कॉपी करते क्या होगा कि ये जितनी आपने फाइल सेलेक्ट की थी वो सारी की सारी क्या, क्या होगा उन फाइलों का ये द कोड फाइंड के अंदर यहाँ पर आ जाएगी फ्रेंड्स, ठीक है। ये काम तो ये करना है सबसे पहले तो। उसके बाद हम क्या करना है कि आपको अपना डाटाबेस ओपन करना है। इसके लिए आपको आना होता है यहाँ पर P H P P H P my admin पे क्लिक करेंगे, डाटाबेस को ओपन करेंगे, डाटाबेस ओपन हो जाएगा। अगर आपको पता नहीं, कंफ्यूज है कि कौन सा डाटाबेस इस Website से लिंक है, तो इसके लिए आपको यहाँ पर कन्फिग वी पी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा यहाँ पर डाटाबेस का नाम, तो इसको आपको कॉपी कर लेना है डाटाबेस का नाम को, और यहाँ पर आके आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर यहाँ पर कंट्रोल एफ प्रेस करेंगे और वी करेंगे तो यहाँ पर आपको डाटाबेस हाईलाइट कर देंगे, यही डाटाबेस है, ठीक है। तो उसके बाद में आपको यहाँ पर आना होता है, यहाँ पर ऑप्शंस पे V P S T G zero options पे, इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पर आपका जो पुराना वाला Website होगा उसका यूआरएल यहाँ पर शो करेगा। फिर आपको नए सब डोमेन जो भी नए Website है उसका यूआरएल कॉपी करना है और इधर आकर यहाँ पर इस तरह हटा के इसको पेस्ट कर देना और इधर क्लिक करते ही ये रिप्लेस हो जाएगा यूआरएल। दोनों जगह आपको चेंज कर लेना है, साइट यूआरएल हो होम यूआरएल, ठीक है। इतना काम करेंगे, फिर आपको एक दो घंटा इंतज़ार करना होगा मिनिमम। अगर हो जाता है तो आपका काम, तो यहाँ पर आप चेक करेंगे कि यहाँ पर डिजिटल कोड फाइंड पर क्लिक करेंगे, जो अभी आपका Website का होम का टाइटल उस पर क्लिक करेंगे तो नीचे नीचे कोने में देखेंगे आपको विंडो का जो आइकन है इधर देखेंगे इधर, तो यहाँ पर यूआरएल बता देगा आपका, जो यहाँ पर मेरा सब डोमेन का यूआरएल बता रहा है। पोस्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको बता देगा। तो मैं जैसे डिजिटल पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर इस पोस्ट पर क्लिक करता हूँ तो नीचे नीचे देखेंगे यूआरएल में सब डोमेन का नाम आ रहा है, फिर पोस्ट का नाम दिखाई दे रहा है, ठीक है। और आपके केस में क्या होगा कि जैसे आप यहाँ पर पोस्ट के टाइटल पे जाके आप अपने माउस सर्कल को लेके जाएंगे तो वहाँ पर आपको पुराने वाले Website का ही नाम डिस्प्ले होगा, जो नया Website का नाम दे रहे हैं वहाँ पर शो नहीं करेगा, क्योंकि आप तुरंत चेक करोगे तो ये ऐसा शो नहीं करेगा। तो मेरे को भी एक दो घंटा इंतज़ार करना पड़ा था, तब जाकर ये सारा कुछ इस तरह हुआ था, ठीक है। अभी यहाँ पर कुछ जगह ऐसा है कि वहाँ पर अपना जो पुराना वाला Website है उसी का नाम है शो कर रहा है। जैसे कि मेन्यू में देखेंगे तो यहाँ पर पुराना वाला वाला ही Website का नाम है शो कर रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो ये मेन्यू बार होता है इसको हम मैनुअली सेट करते हैं, तो आपको यहाँ पर चेंजेस करना होगा। इसके लिए Wordpress Website का डैशबोर्ड को ओपन कर लेना है। जैसे इसको लॉगिन कर लेंगे, मेन्यू में आना है। मेन्यू पे आ जाने के बाद यहाँ पर देखना यहाँ पर पिन कोड सर्च, ठीक है। और यहाँ पर इसको मैंने यहाँ पर उठाया तो यहाँ पर देखिए कोड फाइंड डॉट इन, ठीक है। अब मुझे क्या करना होगा कि एक जो, जो भी यहाँ पर यूआरएल था इसका वो यूआरएल इधर जाकर पेस्ट करना होगा। तो मैं क्या कर लेता हूँ, इस यहाँ पर यूआरएल कॉपी किया और जो सब डोमेन था उस पर आ गया और स्लैश लगाया और यहाँ पर पेस्ट किया और इंटर बटन पर क्लिक किया, ठीक है। यह पोस्ट ओपन हो गई। अब इसको यूआरएल को मैं कॉपी कर लेता हूँ और इधर जाकर और इसको हटा लेता हूँ, ऐसा कर लेता हूँ, ठीक है। या फिर ऐसा भी कर सकते हो जैसे कि ये वाला है तो इसका जैसे कि मैं देखा जाता और अब इस सब डोमेन का जो यूआरएल इसको कॉपी कर लो, इस तरह भी कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पर तो इसका तो आ रहा है, और का देख लेते हैं, इसका भी आ रहा है, किसी और का देखते हैं, इसका नहीं आ रहा। तो अब इसका जो पुराने वाला Website का यूआरएल इसको हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं, फिर सब डोमेन का यूआरएल जो नया Website का यूआरएल उसको पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर सेव न्यू पर क्लिक करते देते हैं तो यहाँ पर डाटा सेव हो जाएगा। और तो अब चेक करते हैं तो यहाँ पर चेंजेस मिलेगा। अब यहाँ पर सब डोमेन का नाम है डिस्प्ले हो रहा है। अब जहाँ जहाँ पर आपका पुराना Website का नाम डिस्प्ले हो रहा है वहाँ पर आपको यूआरएल को चेंज करना होगा वहाँ पर जाकर, ठीक है। तो इस तरह आप अपना Website को कंप्लीट अपना Website को किसी अदर डोमेन पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके बाद में जो पुराना वाला डोमेन बचता है अगर एक्सपायर हो जाता है तो वो डोमेन ख़त्म हो जाएगा। अगर उसको अभी वैलिडिटी है आपका पुराना डोमेन पर तो आप उस पर कोई नया Website इंस्टॉल कर सकते हैं, नया Wordpress इंस्टॉल कर सकते हैं या कुछ नया प्रोग्राम डाल सकते हैं, ठीक है। वो पूरी तरह से आपका फ्रेश हो चुका है, ठीक है। अगर मैं इस पुराने वाले Website के माध्यम से किसी पोस्ट को ओपन करूंगा तो वो नया डोमेन पे ले जाकर ओपन करवाएगा, ओके। तो कहने का मतलब हमारा पुराना वाला, वाला जो Website है पूरी तरह से फ्रेश हो चुका है, नया हो चुका है। हम चाहे तो उस पुराना वाला Website पर कोई नया Website Wordpress इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। और जो पुराना वाला Website का जो डाटाबेस था वो हमारा नया वाला डाटाबेस नया वाला Website ने कलेक्ट कर लिया था, नया वाला Website से वो जुड़ गया है फ्रेंड्स, ठीक है। ये हमारा पुराना वाला डाटाबेस है, अब ये हमारा नया वाला Website से कनेक्ट हो गया है, ठीक है। और पुराना वाला Website से कनेक्शन टूट गया है, तो इसका अब आपका जो भी ये पुराना वाला Website है ये कौन फाइंड वाली, तो इसके अंदर जो भी फाइल है Wordpress की उनको आप रिमूव कर सकते हैं। रिमूव कर लीजिए, नए सिरे से आप उस पर एक Wordpress इंस्टॉल कर लीजिए नया वाला, ठीक है। तो इस तरह आप अपना किसी भी Website को किसी अदर डोमेन पर इस तरह ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आप कोई भी आपको प्रॉब्लम हो, कोई भी डाउट हो तो नीचे जाकर comment करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये video अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें ज़रूर सपोर्ट करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में।